गुड मॉर्निंग गाइस कैसे हैं आप सब कमेंट करके जरूर बताईएगा अभी अभी उठी हूँ मैं तो सोचे चलो टैरेस पर जाके थोड़ा बहुत एक्सराइज बगर कर लेते हैं अभी मैं एक्सराइज करने ही आई थी टैरेस पर थोड़ा एक्सराइज बगर करके फिर देखते हैं नाश्ता बगर करेंगे तो गाइस एक्सराइज हो चुकी है अभी नाश्ता करेंगे नीचे जाके तो देखते हैं ममा ने आज नाश्ते में क्या बनाया है अपिगा है तो आपका को नाश्टा हो चुकाँ में लेट सु टो बस मेरा इनाश्ता बांकी है तो कि पापा का आश्टा वगर सब होंके प्रेश वगर होंके नहां धोंक फूज्य वगर करके ऐस मी जाने की भी रिडि अचुक एअधि आज शादी है जैसे कि मैंने आपको गल बताया था मेरे भाई के फ्रेंड की शादी है हम सब तैयार हो चुके हैं बस अभी निकलने की तैयारी में है यह मेरे पपा है हलो गाइस मम्य अभी रेडी और यह बस हम निकलने ही वाले है अभी तो गाइस आज का दिन कहा गया कभ दो फैर से शाम हो गई मुझे पता ही नहीं चला तो पपा चले रेडी है यह चलो चलते हैं मुम्मी रेडी है हाँ ओके रेडी है चलो चलते हैं बाइस अभी हम घर पे आ चुके हैं बहुत थंडी है और अच्छली में स्वेटर वगरे भी नहीं लेकी गई थी तो मुझे बहुत ज्यादा थंड लग रहे थी हम सबको हमको लगा कि शादी जल्दी हो जाएगी पर हमको बहुत ज्यादा लेट हो गया था तो इसलिए गाइस वहां पर शोर भी बहुत था क्यूंकि आज मेरे सो गाइस अभी हम घर पर आ चुके हैं बहुत थंडी लग रही है अभी रात के साड़े ग्यारा हो रहे हैं सो गाइस अभी चलते हैं घर पर सो गाइस अभी मैं घर पर पहुत चुकी हूं हम मैं बहुत जादा थक गई क्योंकि हमने डांस वगरा भी किया वहां सो अभी आगए इकनी थंड थी बहार मुझे कर पया के बहुत अच्छा लग रहा है कि कि मैंने एक तो स्लीवलेज ड्रेस पहना था एक सो स्वेटर बगरा कुछ नहीं थी तो अभी मुझे बहुत रिलाक्स पील हो रहा है so guys good night and thank you very much for watching my vlog